स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को मेरे तरफ से नमस्कार। आप सभी को हमारे Prerana tv Channel के तरफ से भी दीदी नमस्कार। अगर दीदी अभी तक आपने हमारे preranatvchannel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आप सभी को DNRLM से जुड़ी उसके साथ साथ केंद्र सरकार के द्वारा जो भी योजना चलाई जाएगी सबसे पहले दीदी आप सभी को अवगत कर दिया जाएगा। तो प्लीज़ हमारे preranatvchannel को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर दीदी आप पहले से ही DNRLM में जुड़ी हैं तो आपसे निवेदन है कि पंच सूत्र का पालन करना बिल्कुल ना भूलें। साप्ताहिक बैठक, साप्ताहिक बचत, आंतरिक उधार, समय से ऋण वापसी और लेखा जोखा, इन पंच सूत्रों का करें पालन और अपने समूह को रखें सक्रिय, क्योंकि सक्रिय समूह को ही योजनाओं का लाभ दिया जाता है और वरीयता भी मिलती है। तो चलिए दीदी ज़्यादा ना बात करते हुए मेन टॉपिक की तरफ आते हैं। जैसा कि आपने हमारे थंबनेल में देखा है, समूह नहीं कर रहे शौचालयों का संचालन, पांच को दिया गया दीदी नोटिस। आइए जानते हैं पूरा विस्तार से। डी बाई ब्लॉक की पांच ग्राम पंचायतों में बने सामुदायिक शौचालयों का समूहों द्वारा संचालन नहीं किया जा रहा है। काफ़ी समय से शौचालय बंद चल रहा है और इनमें साफ सफाई भी नहीं हो रही है। मामले में परियोजना निर्देशक द्वारा अब समूहों को नोटिस जारी किए जा रहे हैं और इनसे रिकवरी भी होगी। करीब पचास हजार रुपये की राशि समूहों को शौचालयों के संचालन को दी गई थी। शौचालय बंद होने से ग्रामीणों को परेशानी है। महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने के लिए शासन के आदेश पर समूह बनाए गए हैं। जिले में इस समय 2500 से अधिक समूह संचालित हो रहे हैं और इनके द्वारा उत्पाद बनाकर बाजारों में बेचे जा रहे हैं। शासन द्वारा ग्राम पंचायतों में बनाए गए सामुदायिक शौचालय भी समूहों को संचालन के लिए दिए गए थे। इसमें एक समूह को करीब नौ हजार रुपये प्रति माह दिए गए हैं, मगर डी बाई ब्लॉक के पांच गांव में समूहों द्वारा शौचालयों को चलाया नहीं जा रहा है। ग्राम विकास विभाग के अनुसार शिकायत जो मिली है उसमें कहा गया है कि शौचालय हमेशा बंद रहते हैं और इनमें साफ सफाई भी नहीं होती है। ऐसे में ग्रामीणों को काफ़ी परेशानी होती है। मामले में ग्राम्य विकास विभाग के परियोजना निदेशक द्वारा पांचों समूहों को नोटिस भेजे जा रहे हैं। फिलहाल नोटिस जारी कर उनसे जवाब मांगा जा रहा है। यदि इसके बाद भी वह संचालन नहीं करते हैं तो उनसे विभाग रिकवरी करेगा।
एक समूह को नौ हजार रुपये की राशि दी गई है। इसमें छः हजार रुपये मानदेय और तीन हजार रुपये साफ सफाई के लिए दिए गए हैं। कोर्ट पांच समूहों द्वारा शौचालयों का संचालन डिबाई ब्लॉक में नहीं किया जा रहा है। मामले में समूहों को नोटिस जारी किए जा रहे हैं। समूहों से रिकवरी भी वसूली की जाएगी। समूहों को शौचालय के संचालन की जिम्मेदारी दी गई है। इसमें लापरवाही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। चलिए दीदी, आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद है तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आप सभी से निवेदन है कि अगर आपके गांव में भी कुछ ऐसा हो रहा है तो हमें व्हाट्सएप पे मैसेज जरूर कर दें। धन्यवाद। जय आजीविका।